The Life TV, सच सब से आगे ये बड़ा दावा किया है कि आतंकी अमरित पाल का कनेक्शन BJP नेता से है आम आदमी पार्टी के नेता नरेश बालियान ये कहना चाह रहे हैं ये दावा कर रहे हैं कि आतंकी अमरित पाल का कनेक्शन BJP नेता से है और आतंकी अमरितपाल बीजेपी नेता की गाड़ी में खूम रहा है पूरा मामला आपको सिलसलेवार बताएंगे, ट्वीट आपको बताएंगे क्या दावा किया जा रहा है, दावी की सचाई क्या है, दावी को लेकर किस-किस तरह की बाते की जा रही है यह भी आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे होंगे तस्वीर में आपको देखेगा, कि आतंकी अमरितपाल जो है, वो बीच में खड़ा है, गाड़ी में किया है, आम आपनी पार्टी के नेता ने, और उसमें आप जो ओनर का नाम है, उस ओनर का नाम देख रहे हैं, ओनर का नाम दिखा है दो से तीन तस्वीर उन्होंने शेर की है अब ये दावा सामने आने के बाद दोस्तों देश में वो हरकंप मच गया है अपने आप में ही एक बड़ा दावा सामने आ रहा है आपने पिछले दिनों देखा कि आतंकी अमरितपाल के समर्थकों ने किस तरीके से पुलिस स्टेश का क्या कुछ उन्होंने ट्विट किया है और कहीं तस्वीर उन्होंने शेर की हैं तस्वीर भी आपको दिखाएंगे सबसे पहला उनका ट्विट किया है उन्होंने लिखा है पंजाब में आतंक फैलाने की कोशिश करने वाला अमरितपाल को बीजेपी नेता और कारोबारी प्रेमनात मोहानी ने अपनी गाड़ी में अपनी गाड़ी दे रखाया या निए कि अपनी गाड़ी दे रखी थी ये कैसा दोगलापन है BJP का जहाँ सरकार नहीं बनी वहाँ आतंकियों को समर्थन दे कर आंक लगा दो बीजेपी जवाब दे कि उनके कारोबारी मित्र ने गाड़ी क्यों दी क्या संभंध है उससे तो आमादनी पार्टी के नेता नरेश बालियान ये दावा कर रहे हैं कि जिस गाड़ी में अमरित पाल घूम रहा है जो गाड़ी आपने देखी मर्सेडिस गाड़ी जो आपने देखी वो बीजेपी नेता का करीबी कारोबारी है उसके गाड़ी है और आपने गाड़ी की डेटेल्स देखी तमाम स्क्रीनशाट उन्होंने शेर कर रखें इसी के साथ दो से तीन तस्वीरे शेर की है वो तस्व TV9 भारत वर्ष की एक और खबर आ रही है पूरे मामले पर और खबर में चौकाने वाला खुलासा सामने आ रहा है जिसमें बताया गया है कि आतंकी अमरितपाल को ISI जो है वो फंड करता है पूरी खबर आपको बताते हैं TV9 भारत वर्ष का ट्वीट आप देखिए अपनी स्क बीजेपी नेता पर बड़ा आरोप यहां पर लग रहा है और एक बड़ा दावा जो है वो शेयर किया जा रहा है इसी के साथ मैं आपको TV9 भारत वर्ष कबर में क्या कुछ लिखा है वो खबर मैं आपको बता देती हूं खबर में लिखा है बीजेपी के नस्दीगी या करवा रही है और इसी के साथ ये दावा भी किया जा रहा है कि जिसकी गाड़ी में वो खूब रहा है वो गाड़ी बीजेपी नेता और बीजेपी नेता के करीवी दोस्त की है इसी के साथ खबर में लिखा है आके कट्टर पंती और खालिस्तान समठ्थक और अपने इस कारोबारी का नाम प्रेमनाथ मिहानी है जिसके बीजेपी से गहरे सम्मंद है हाला कि अभी तक अमरितपाल सिंग की ओर से इस दावे पर कोई बयान सामने नहीं आया है तो इस खबर में भी उस ट्वेट का जिकर किया गया है उस दावे का जिकर किया गया है जो दावा हमन तिने बताया खालिस्थानि अम्रितपाल को लेकर कि किस तरीके से हैक आतंकी अम्रितपाल में पिछले ही दिनों प div 1 ω बावाल किया, प्ली स्रेशं प्यूंवा किया, पुल्सवालों को चो blame Li situation किया और उसका जो सरदार है अमरितपाल वो बीजेपी नेता की गाड़ी में खूम रहा है बीजेपी नेता के जो करीबी कारोबारी है उसकी गाड़ी में खूम रहा है और ये कैसे संभव है यही सवाल जो है आमादपी पार्टी के नेता पूछ रहे है खबर में चलते हैं आगे खबर में क्या लिखाए देखे लिखाए नियूज 18 पंजाबी के मुताबिक पाकिस्तान की खोफिया एजेंसी आईसाई खालिस्तानी समठ्थक अमरित पाल सिंग को फंड मुहया कराने के लिए सोशल मीडिया पर बड़ा कैमपेंग चला रही है शिर्ष खोफिया सूत्रो का कहना है कि कनाड़ा ब्रिटेन और कई अन्य देशों में फेस्बुक इंस्टाग्राम के जरिये हजारों तस्वीरे अपलोड की जा रही है पाकिस्तानी एजेंसी इन तस्वीरों में भारत में सिक्खों के कथित उटपीडन का जूटा प्रचार कर रही है इनका विज्यापन भी किया जाता है और यह विज्यापन कनाड़ा यूके और जर्मनी में देखी जा सकते हैं तो यहां पर एक और सलसनी केस खुलासा सामने आ रहा है टीवी नाइन भारत वर्शक्ति खबर में कह रहा है कि अमरिटपाल आतंकी अमरिटपाल जिस सूत्रों के मताबिक इन विज्यापनों को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि यह सिर्फ 18-25 साल के यूवाव के अकाउंट पर ही देख रहे हैं सूत्रों ने कहा कि विज्यापन सिख नामो रुपनामो जैसे कि सिंग कौर आदी की ओर नडेशित है यह विज्यापन भुक आतंगवादी है अमरिटपाल सिंग उसको आईसाई जो है वो फंड मोहया कराया जा रहा है हालाकि आमाद्मी पार्टी के नेता यहां पर यह भी दावा कर रहे हैं कि जिस गाड़ी में वो घूम रहा है वो गाड़ी बीजेपी और बीजेपी नेता का जो करीबी कारोबार है उसकी गाड़ी है और ऐसे में उन्होंने गाड़ी का नंबर शेर करते हुए गाड़ी की सारी डिटेल्स भी शेर की हैं ट्विटर पर और बताया है कि किस तरीके से बीजेपी जो है वो आतंकियों का समथन कर रही है यह दावा आमाद्मी पार्टी के नेता नरेश बालि से जोड रहे हैं पंजाब के उत्राधिकारी अमिर्टपाल को बिंडरावाली की तरह चलते फिटते और बात करते हुए दिखाया गया है तो कहीं ना कहीं युवाव को टार्गेट किया जा रहा है और पूरा यहां पर अमिर्टपाल सिंग का चिठ्था कच्छा जो है वो हलाकि एक और दावा यहां पर आमादी पार्टी के नेता जो है वो शेर करते हैं आप आमादी पार्टी के इस दावे पर क्या सोचते हैं टीवी नान भारत वर्ष की इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सरूर बताएं